नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए बकुल कथा का बीसवां अध्याय। बकुल कथा से संबंधित सारे अध्याय आपको हमारी प्लेलिस्ट से मिल जाएंगे, लिंक एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। इसके अलावा अन्य लेखिकाओं और लेखकों की कहानियों का लिंक भी आपको एंड स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगा। आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं और अपनी मनपसंद कहानी सुन सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बकुल कथा का बीसवां अध्याय। अब तक हमने देखा कि शंपा घर छोड़ करके चली जाती है और वो पारुल के घर आ जाती है। पारुल के घर वो अपने संगी को भी साथ लाती है, किंतु उसको बुखार हो जाता है, जिसके कारण पारुल अभी उसकी सेवा में नियुक्त हो जाती है। अब आगे, मेरे घर में कोई अच्छी चीज़ मौजूद नहीं रहती। शंपा को बिठाकर उसके सामने कई बिस्कुट और कुछ हलवा रखकर चाय डालते डालते पारुल ने कहा, रसगुल्ला वसगुल्ला खाने का मन हो तो फिर बाजार जाना होगा। बहरहाल तो नहीं है, लेकिन इच्छा खूब ही होगी। शंपा पहले ही गटगट करके एक गिलास पानी खत्म करके बोली, यह छोरा चंगा हो जाए फिर जाया जाएगा। बेहद ही पेटू है समझी, मिठाई का तो यम है, मुझे अकेले खाते देख ईर्ष्या से जल मरेगा। लेकिन तुम्हारा हलवा भी बुरा नहीं है, अभी तो स्वर्ग का अमृत लग रहा है। चाय भी डाली रही हो, गुड। तुम्हारा खाना पकाना हो चुका? पारुल हंसकर बोली, वाह तू आ रही है, मैं खा पी कर बैठी रहूं मतलब? शंपा ने आंखों को कपाल पर उठाकर कहा, तुम क्या जानती थी कि मैं आ रही हूँ? क्यों नहीं, जाना जाता है। पारुल हंसी, हाय मेरी माँ, ज्योतिष वोतिष जानती हो क्या? मान ले जानती हूँ तो, पारुल ने कहा। जानती हो सच? शंपा झटपट उछलकर बोली, तो खाने के बाद मेरा हाथ देखना तो जरा, प्रेम विवाह, पारिवारिक सुख, शिक्षा दीक्षा, इन सब का क्या फलाफल है? एक टक उसके मुंह की ओर ताककर पारुल ने कहा, सारे ही फल अच्छे हैं, यह तो टालना हुआ देखना होगा। और तुमने चाय नहीं पी? नहीं, मैं ऐसी दोपहर में चाय नहीं पीती, पारुल ने हंसकर कहा। अरे बाबा, यह नहीं करती वह नहीं खाती, इन सब के कोई माने हैं? जी चाहे जो करो। तो मान ले इच्छा नहीं होती, यह और बात है, तो मुझे ही क्यों ना एक कप और दे दो। अच्छा बुआ, उसे थोड़ी सी दे दे, कोई हर्ज है उसे? यानी चाय? नहीं नहीं, धूप में बुखार रहते, अभी तो दवा पी है। तो फिर छोड़ो, चाय के नाम पर मरता है ना, इसी से मैं जरा जी कैसा कर रहा है। और अनमनी होकर प्याले की ओर पर ठक ठक करके चम्मच को ठोकने लगी शंपा। क्या तो बताया नाम उसका? खा पीकर जरा जी में जी पाकर मुंह पहुंचते हुए शंपा बोली, माने माँ बाप का दिया हुआ नाम तो सत्यवान है, मगर मैं जामवान फकवान कुछ कहती हूँ और क्या। इस लड़की की बातों से पारुल कर्मशय और आकृष्ट होती गई। गजब है, वह पारुल के छोटे भैया की बेटी है। छोटे भैया का चाल चलन, ढंग ढर्रा सभी तो सनातनी है, और उस सनातनी आबोहवा में ऐसी लड़की कैसे उगाई? बोली, अच्छा ही तो करती है, लेकिन हठात जामवान के गले में माला डालने की कैसे सूझी? वही तो, वही तुम लोग भाग्य का लिखा या कहती हो ना, वही और क्या।
हम भाग्य के लिए विश्वासी हैं, यह तुझसे किसने कहा? अरे बाबा, यह भी कहना पड़ता है, सबको विश्वासी तो होना ही पड़ता है। किसी ना किसी समय में मुझे ही देखो ना, मानती भी नहीं हूँ कुछ, पर इस अभागे के लिए मन्नत माने बैठी हूँ, अब वह कैसे? पारुल हंस उठी। इसमें आश्चर्य क्या है, बाप दादा का खून कहा जाएगा, लेकिन इस निधि को तूने जुटाया कहाँ से? हाय राम, तुमने तो ठीक बुआ जैसी बात कही। सहसा लगा बुआ ही बोल उठी, शायद तुम्हारा स्वर भी बुआ बुआ सा है, हालांकि देखने में तुम और भी खूबसूरत हो। तुम्हारे बूढ़े पिता देखने में खूब सुंदर थे ना? थे, पारुल ने जरा गंभीर गले से कहा। माँ भी सुंदर थी। शंपा भी हठात गंभीर सुर में बोल उठी, सोचने में कभी कभी सहसा खूब आश्चर्य होता है। घर एक ही है, वही कमरा, दालान, खिड़की, दरवाजा, लेकिन लोग बदलते जा रहे हैं। संसार की रीति नीति बदलती जा रही है। एक बल दल जा रहा है, दूसरा आ रहा है। पारुल ने धीमे हंसकर कहा, हाँ, एक दल दीवार में सिर ठोकता है और दूसरा दल उस दीवार को तोड़ता है। कुछ ताक कर देखते हुए शंपा फिर बोली, तुम दोनों बहनों में बड़ी समानता है, बात में, विचार में, लेकिन यह तो कहो तुम्हें क्या लग रहा है, जो तोड़ रहे हैं वे भूल कर रहे हैं? पारुल वैसी ही धीमी हंसी हंसकर बोली, मैं कहने वाली कौन होती हूँ, क्या गलत है क्या ठीक है, यह राय देने का मालिक सिर्फ इतिहास है, केवल इतना ही कह सकती हूँ। जो हो रहा है वह अनिवार्य है, इतिहास का नियम है, उसी नियम के रक्षार्थ मेरे पिता की पोती जामवान के गले में माला डालेगी। अब यह बैठकबाजी तोड़ो, चलकर देखूं बुआ भतीजी क्या खा सकती हैं। हाँ, मेरी रसोई से किसी समारोह की उम्मीद मत करना, केवल आलू का भुर्ता और भात, बहुत हुआ तो खिचड़ी, बस बस उसी से चल जाएगा। शंपा बोल उठी, दूर दूर आकर निकाल तो नहीं दिया, घर में स्थान दिया, यही बहुत है। राजभोग की जिद लिए बैठूं, मुझे ज़्यादा बातें नहीं आती, नहीं तो तुम्हारे लिए महत वहत कहकर एक प्रशस्ति ही गा देती सकती थी। खैरियत है कि ज़्यादा बातें नहीं आती। जा उधर देख, तेरे रोगी का क्या हाल है, अभी भी सो रहा है या जग गया? जाती हूँ, शंपा एकाएक गंभीर भाव से बोली। सोचकर अवाक हो रही हूँ कि तुम्हें जाने सुने बिना ही आग कैसे पड़ी। जानती सुनती नहीं थी किसने कहा, जानती थी कह रही हूँ, हो सकता है शायद जानती थी, तभी तो साहस हुआ। अचानक उसे बुखार बुखार होकर ही माने कुछ दिन पहले खूब सख्त बीमार पड़ा था, बचे कि नहीं ऐसी हालत हो गई थी। ठीक से चंगा होते न होते फिर खटने लगा और यह हाल। कुली मजदूरी का काम है ना। खैर अपनी ही गाती जा रही हूँ, तुम्हारी सुनो। तुम्हारे दोनों लड़के तो दूसरी जगह रहते हैं, तुम्हारे पास कौन रहता है? मेरे पास? मेरे पास मैं ही रहती हूँ। खूब, बहुत खूब, लगता है खूब मजे में हो। गंगा किनारे बरामदा वाला ऐसा मकान, केवल अपने को लेकर रहती हो? पारुल ने हंसकर कहा, केवल अपने को लेकर रहना तेरे लिए बड़ा आदर्श है। क्यों मेरे लिए? शंपा हंस उठी। मैं तो सोच ही नहीं सकती, मुझे तो लगता है कोई मुझे प्यार नहीं करता, कोई मेरे लिए अकुलाकर मरता नहीं, मेरे अभाव में कोई दुनिया को अंधेरा नहीं देखता, ऐसा जीवन असहाय है। लेकिन तुम्हारी बात अलग है, उम्र हो गई है। अच्छा नीचे चलती हूँ। पारुल शायद विदा याचना सुन नहीं पाई, इसलिए धीरे से बोली, इतनी बात तूने सीखी कहाँ से?
क्या जाने, शायद अपने आप ही, लेकिन माँ कहती है बुआ ने ही मेरा बारह बजा दिया, बुआ के दृष्टांत ने ही मेरे परकाल को साफ कर दिया। लेकिन देखो, समानता कुछ भी नहीं। बुआ ने जीवन भर गढ़ी हुई प्रेम कथाएं ही लिखी, सच्चे प्रेम के पास कभी नहीं फटकी। और मैं मैं तो आठ साल की उम्र से ही प्रेम में पढ़ती आ रही हूँ। शाबाश, तो सब शायद सच्चा प्रेम ही है। उस समय तो वैसा ही लगता है, लेकिन है क्या जानती हो, डांट पर नहीं टिकता। दो चार दिन कुछ प्रेम व्रेम होते ही कमबख्त छोरे मान बैठते हैं, ब्याह होगा। यह फूटी आंखों नहीं सुहाता, सिर्फ प्यार शायद बड़े मजे की चीज़ है, है ना? पारुल ने जरा गंभीर गले से कहा, मजे की तो है, मगर बात यह है कि फिर इसी के वो फूटी आंखों सुहाता कैसे देखा? ब्याह का प्रश्न उठाने से ही तो बाप से झगड़ा हुआ। शंपा भी हठात गंभीर गले से बोल उठी, इसमें मामला और है, यहाँ यह अभागा ही ब्याह के खिलाफ है। हरदम यही कहता है, खिसक पड़ो बाबा, मेरी ओर से खिसक पड़ो, तुम्हारे पिता किसी दामी पात्र को लाकर ब्याह कर देंगे, मैं अभागा हूँ, रहने खाने का ठिकाना नहीं, नौकरी की स्थिरता नहीं, बीवी को क्या खिलाऊंगा, मुझसे दोस्ती क्यों? इसी से मुझे जिद सवार हो गई। उसकी ओर ताककर पारुल ने धीरे से कहा, इस ब्याह से सुखी हो सकोगी? शंपा ने अम्लान बदन से कहा, होने में रुकावट क्या है, सुखी होना तो अपने हाथ में है। हाँ, मरा मरा जाए तो बात अलग है। पारुल ने कहा, तेरे मुंह में क्या कुछ नहीं अटकता? बुआ भी यही कहती है। शब्बा हंसती हुई चली गई। एक बहुत बड़ा अभावनीय भार कंधे पर आ पड़ने पर भी पारुल में अच्छा लगने जैसा भाव आया। बहुत दिनों के बाद चंदन मायके आई, यानी भाइयों के यहाँ। अप्रत्याशित आविर्भाव। स्वर्गीय प्रबोध कुमार की बड़ी लड़की चंपा कभी कभी यहाँ आती है। पके बालों के बीच गंजी पड़ी गोल सी जगह में सिंदूर लेपकर, कपाल में सिंदूर का बड़ा सा गोल टीका, ढीले समीज पर चौड़ी कोड़ की साड़ी संवर कर आकर पांव फैलाकर बैठती है। जब तक रहती है अपने घुटने के वात रोग, अम्लशूल और पति की हफनी खांसी, रक्त आमाशय तथा चिड़चिड़े मिजाज की गप करती है। भाई, भाई की स्त्री और भतीजों की बहुओं पर बीस पच्चीस दफा नालिश ठोकती है। बंधे दांतों की पाटी उतारकर रखकर मसूड़े से दबा दबा कर समोसा, कचौड़ी, संदेश, रसगुल्ला खाकर बकुल के बारे में कुछ तथ्य और उसकी लिखी दो चार पुस्तकें बटोर कर चली जाती है। बकुल से कभी भेंट होती है, कभी नहीं होती। भेंट होने पर हर बार नए सिरे से एक बात पूछती है, अरे अपना वैसा अच्छा नाम रहते हुए भी वैसे एक अनामा विनामा नाम से किताब क्यों लिखती है? उसके बाद पोपले मुंह से भरमुंह हंसकर कहती है, मेरे देवर की बेटी और जेठ के बेटों की बहुएं तेरा खूब नाम करती है, ये किताबें उन्हीं लोगों के लिए हैं। मैं तो भैया सात जन्म में भी नाटक उपन्यास नहीं पढ़ती। उन्हीं लोगों को सौ कौतूहल है, तू कैसे लिखती है, कैसे चलती है, कैसे फिरती है, उठती है, बैठती है, यही सब। मैं सच कहती हूँ बाबा, हमारी ही तो बहन है और हम जैसी है वैसी ही। चार पाँव भी नहीं है, माथे पर दो सींग भी नहीं, लेकिन शादी ब्याह नहीं किया, बदन में हवा लगाकर जीवन काट दिया, इसलिए तंदुरुस्त है।
छोरियों को तुझसे बड़ी मिलने की इच्छा है, समझी? मैं नहीं लाती। तो क्यों नहीं ले आती? बकुल हंसकर कहती। चंपा पिच से दलान या सीढ़ी के कोने में पान की पीक फेंक कर मुंह को हल्का करके कहती, लाने का मतलब है मेरा ही झमेला। उनके लिए किराए की गाड़ी ठीक करो, हाँ किए बैठी रहो, कब साज श्रृंगार होगा, लौटने का तगाजा रहेगा, इतना अच्छा नहीं लगता रे बाबा। यह तो स्वाधीन भाव से आई, दो घड़ी बैठी, खुलकर घर गृहस्थी की गपशप की, चुक चुका गया। इसलिए उनसे कहती हूँ, अरे उस अनामी देवी को देखकर तुम लोगों के चार हाथ हो जाएंगे क्या? तब वे कहती है, ठीक है तो उनकी किताबें ही ले आना, दो चार किताबें ही दे दे। चंपा सुवर्णलता की बड़ी लड़की सी लगती ही नहीं। लौटते समय किताबों का पैकेट बांधते बांधते और भी एक बात कह जाती है चंपा, नए कानून से अब तो लड़कियां भी पिता की जायदाद पा रही हैं, हम लोगों के नसीब में तो सब कानून बेकार है, जो घास पानी वही घास पानी। तू फिर भी चालाकी से पिता का घर खूब भोग किए ले रही है। बकुल मुस्कुराती है। वह हंसी के अपनी चालाकी की महिमा की। चंपा का आना देवात घटना होते हुए भी घटती है कभी कभी, किंतु चंदन, उसका तो चेहरा ही भूल गए हैं घर के लोग। हालांकि खास दूर नहीं रहती, राना घाट में ही रहती है, फिर भी उसके पैरों की धूल इस घर लोग को दुर्लभ है। चंदन के ससुर राना घाट के मशहूर वकील थे। वहाँ वह काफ़ी संपत्ति अर्जित कर गए थे। जगह जमीन, बाग, पोखर, धान, चावल चंदन के पति जीते जी वही भुनाकर खाते रहे। अब चंदन ही मालिक है। चंदन को छह लड़कियां हैं, लड़का नहीं है, और प्रायः सभी लड़कियों का ब्याह हो गया, एक ही शायद कुंवारी रह गई। फिर भी चंदन को फुर्सत नहीं। उसी दुर्मूल्य समय से जो कुछ फिजूल में खर्च करके रेल किराया देकर हठात चंदन यहाँ क्यों आई, यह दुर्बोध था। लड़कियों के ब्याह में डाक से न्योता भेजने के सिवा और तो कोई नाता ही नहीं रखा इन लोगों ने भी नहीं। पत्र के उत्तर में या कुछ मनी ऑर्डर बस। आकर खड़े होते ही विस्मय, आनंद और कौतूहल के प्रश्न को ताक पर रखकर चंदन टैक्सी से उतारे गए सामानों में ही व्यस्त हो गई। घर में घर के सभी की हाड़ी एक है या अलग अलग, इस प्रश्न ने उसे उतावला कर दिया। यदि हाड़ी अलग अलग हो तो जो कुछ लाई है, जैसे राना घाट का मशहूर रसगुल्ला, मान कच्चू, भिंडी, सहजन, कच्चा पपीता, सबका हिस्सा अलग अलग करना पड़ेगा। लेकिन पूछना भी तो कठिन है। लेकिन बातों की चतुराई से चतुराई से ही तो दुनिया चलती है, यही भरोसा। चंदन ने आवाज़ दी, अरे ओ कहाँ हो गृहिणियों, सभी रसोई में हो? उसने दृष्टि पैनी की, यह देखेगी कि कौन किधर से आ रही है। खबर इसी बीच फैल गई थी और सब चौकन्नी होकर ताक झांक कर रही थी। अचानक अचानक यहाँ कैसे? अप्रतिभ होने की बात उसी की थी, किंतु वह अप्रतिभ होने वाली स्त्री नहीं।
वह अपनी दादी मुक्त केशी की हड्डी की बनी है, इसलिए वह किसी और न ताक कर साथ के आदमी को निर्देश देती रही। मछली को आंगन में रखकर उस नल में हाथ धोकर तब दूसरी चीज में हाथ लगा। ठहर ठहर, बेरों को मत कुचल, अचार बनाकर ही लाने की सोची थी, पर झटपट आना हो गया। हर समय संगी तो मिलते नहीं, भाई भाभी तो कभी बुलाने से रहे, फिर भी बाप का घर, माँ बाप की स्मृति, आंखों से एक बार देखने की भी तो इच्छा होती है। बड़े तालाब में जाल नहीं डलवा सकी, इसी का खेद रह गया। हठात जो आना हुआ। यह लड़की किसकी है, ब्याह नहीं हुआ? देख रही हूँ सिर पर वह जूड़ा काहे काहे रे, आम की टोकरी रखकर उस पर जूड़ा बांधा है क्या? यह एक वाहियात किस्म के जूड़े का फैशन चला है, हमारे रानाघाट में भी कमी नहीं। जिनके पेट को भात नसीब नहीं उनके सिर पर भी इतना बड़ा जुड़ा। कानू की बहू को देख रही हूँ। और बकुल कहाँ है? किताब लिखने वाली हमारी बहन, उसका तो बहुत नाम है रानाघाट में भी। बकुल घर में नहीं है, कहाँ गई है? अपूर्व की बहू अलका होठ दबाकर मुस्कुराकर बोली, कहाँ गई है यह जानने ही कौन जाता है। हाय राम, कहाँ जाती है बताकर नहीं जाती। जितनी मीटिंग करे चाहे जितना ही लेक्चर झाड़े, औरत ठहरी जाते समय घर पर बताकर नहीं जाएगी। आजाद जनाना हो गई है शायद। मेरी लड़कियां तो रोज ही अखबार लाकर दिखाती हैं, माँ यह देखो तुम्हारी बहन की तस्वीर, माँ यह देखो तुम्हारी बहन का नाम। मैं कहती हूँ उस अनामी देवी को तुम ही लोग देखो, तुम ही लोग गदगद हो। मेरे आगे तो वही सदा कि बुद्धू मुँहचोर बकुल ही तो है। मुंह में बोली नहीं थी, कोई खामखा शासन करता तो यह कहना भी नहीं जानती थी ना कि क्यों डांट रहे हो, मैंने क्या कसूर किया है। वही बकुल लेक्चर देती फिरती है, सुनकर हंसी आती है। अवश्य पिताजी तो हम लोगों को बहुत पहले ही गला दबाकर घर से निकाल बाहर करके छुटकारा पा गए थे। बाद में पारुल बकुल को आधुनिक वाधुनिक करके तैयार किया होगा। मैं तो बेटों से कहती हूँ, अरे हम सब एक ही माँ के पेट के हैं, तुम्हारी माँ को बहुत ही सवेरे गुहाल में नहीं डाल दिया गया होता तो वह भी तेरी मौसी जैसी ही हो सकती थी। लेकिन हाँ, यह भी कहूँगी, बकुल ने ब्याह नहीं करके कीर्ति रख जाने का काम किया है। इस वंश की तीन पीढ़ियों में कोई दूसरा दृष्टांत नहीं दिखा सकता। शुरू शुरू में तो ससुराल में मुंह नहीं दिखा सकती थी, बाप के घर आना किसी कारण से बंद हो गया था। अपूर्व की बहू अलका ने मुस्कुराकर कहा, ये तो क्लाइव के अमल की बातें हैं। चंदन ने अधिक उत्साह से कहा, तुम लोगों के लिए वही है, हमारे लिए तो यही उस दिन कि खैर जाने दो, कोई मिठाई को उठाकर रखो, चींटी लगेगी। बेरों को इसी समय धूप में देना था। मान कच्चू, कच्चा पपीता, कतला मछली, सबके साथ घर का प्रसंग मिला मिलाकर अकेली ही सब कुछ कहती जा रही थी चंदन। अलका और उसकी बेटी कमरे में जाकर हंसती हुई बोली, विचित्र चीज है। कानू की बहू ने कमरे में बैठी बैठी ही कानू से कहा, गनीमत है कि इनका पिता के घर आना बंद हो गया था, नहीं तो हम लोगों को हंसते हंसते ही मर जाना पड़ता। लेकिन एकाएक यूं आने का कारण कुछ समझ रहे हो? कानू ने कहा, वही तो सोच रहा हूँ, ये मझले बाबू और मझली गृहिणी सात पाँच में नहीं रहते। घर में किसी प्रकार की घटना घटे ये निर्लिप्त की भूमिका में अभिनय करते जाते हैं। फिर भी चंदन के आगमन के बारे में उन्हें भी कौतूहल है। सभी को एक ही चिंता, एकाएक एकाएक ये क्यों?